प्रसन आया इस सारे संग को चला कौन रहा है कौन सा प्रसन है रोज आएगा क्योंकि भूल गए लोग के संग कैसे चलते हैं दूसरों के संग को देखके वे नहीं समझ पाते हैं संग्ठनों की आदत है तो संग्ठन का तो मालिक होता है संग्ठन का तो एक रेष्टर्ड ओनर होते हैं कैसारे होते हैं तो संग्ठन का सीधा सा आंसर बनता है संग्ठन का मालिक संग होता है बस इतना ही बोलना है कि संग्ठन के मालिक संग ही होते है संग्ठन का मालिक संग संग by the संग for the संग of the संग जैसे संविधान होता है, संग के द्वारा संग के लिए संग का, इतना सा आंसर इसका होता है कल हमने पूरे भारत में एक दिन की पुद्ध पूर्णिमा मनाई मौसम बहुत बढ़िया था, खास्त तोर से नौर्थ इंडिया के अंदर मौसम का बड़ा असर होता है, हमारे लोग अभी इतने डेडिकेटिड नहीं है कि बिना मौसम के भी खूब धूमधाम मचाएं मौसम अगर अच्छा होता है तो लोग घूमने भी आ जाते हैं और काईकरम बढ़िया हो जाता है इसलिए हमारे जितने भी संग्ठनों के लोग हैं जो काईकरम लगाते हैं वो संडे को लगाते हैं क्योंकि संडे को छुटी होती है, वर्किंग डे में नहीं आ सकता उसकी मजबूरी हो सकती है और डेडी के संभी कम होता है और संडे में भी सारे लोग नहीं आते, बहुत सारे अपने काम करते हैं तो कल का दिन बहुत बढ़ी रहा, टेंपरिचर ऐसा रहा, जैसे मार्च का महीना चल रहा हो लोग धूप सेकने और घूमने के हिसाब से और बढ़ी आच पूरे देश में धूम धाम से महाराष्ट के अंदर तो बढ़ा पैसन होता है, पैसनेट लोग होते हैं, बहुत एक तरह से डेडिकेटिट लोग होते हैं, वहाँ तो कही के हपते तक बुद्ध की पूर्णिमा और बावा साप का बत्ड़े चलता है, पर हमारे अधर अभी कल्चरल मूव्मेंट बहुत कम है, और पॉलिटिकल मूव्मेंट जादा है, इसनिए अधर लोगों में थोड़ी दिक्कत है, महाराष्ट के या उधर के लोग इधर आएंगे, और इ पर किसी भी वक्त में, किसी भी भाषण में, जो बड़े-बड़े मंचों पे, छोटे-छोटे मंचों पे सेकड़ों मंच लगी, हजारों मंच लगी, भाषण देने वाले लोगों की संख्या कम पड़ जाती है, इस दिन, खास और से 14 अप्यल को, 14 अप्यल के बाद संड़ और बुद्पुर्णों वाले दिन या कोई 26 नॉवंबर या कोई दिन वैसा आता है, बहुत सारे भाषणों का धन किया, और सभी लोगों ने बुद्ध के गुणगान, बुद्ध का रूप, बुद्ध का चरित्र, बुद्ध का चरिया, बुद्ध का काम, धंपद, किसी ने भी ये नहीं बताया कि बुद्ध खतम कैसे हो गए, आखिर इतनी बड़ी जो सभेता थी, इतनी बड़ी जो कल्चर थी, इतनी बड़ी जो संखार था, जिसको आज संस्कति बोलते हैं, पराने समय में हम संखार बोला करते थे, इतना बड़ा जो संखार था, इतना बड़ा सब कुछ जो पूरे इरान से लेके अफगानिस्तान से लेके और भोटान और इधर स्री लंका, थाइलेंड, बर्मा, चीन का कुछ हिस्सा, नैपाल, आज का अफगानिस्तान, आज का बगला देश, आज का पाकिस्तान ये सारे के सारे हिस्सों में जहां ये कल्चर, जहां ये संखार, जहां ये संस्कति, जहां ये सब्भैता, जहां ये सिविलाइजेशन ये दोड़ती थी और जिसका नाम समण कल्चर, समण सब्भैता या समण सिविलाइजेशन थी आखिर उसके इतने बड़े प्रचारक, इतने बड़े जानकार जिनको समण बुद्ध बोला करते थे उनकी इस विचारधारा का, उनकी इस संखार का, या संस्कति का, कल्चर का, या सभ्था का नाम तक भी बदल दिया, ये कोई नहीं बताता सब लोगों ने पूजा की, पाठ की, फूल चड़ाए, अगरवती जिलाई, धूबती जिलाई, ठीक है क्योंकि अभी transition period है, लोग समझ रहे हैं तो दूसरी जो कल्चर है, उसको देखके अपनी कल्चर को डबलप करने की कोशिश करते हैं तो जब कोई कल्चर आसपास होती है, कोई संखार आसपास होता है, तो इस संखार के जो संखारे हैं वो आ जाते हैं क्योंकि अपने का पता नहीं और जो दूसरा है, पर सिश्टम अपना है क्योंकि कम से कम संथ अपना है, गुरू अपना है, समढ़ बुद्ध है तो ये संतुष्टी रहती है कि चलो अपने घर में आये अभी अगर पूजा पाठ भी कर रहे हैं तो कोई बात नहीं समझ जाएंगे कि पूजा कैसे करते हैं पाठ कैसे करते हैं असली पूजा क्या है पूजा का मतलब क्या है पर विद्वानों से ये उम्मीद नहीं की जा सक झाती हैं जो विद्वान सारे सारे हैं उनको तो ये बताना चाहिए कि अभी हम अगर धंब के च्हेतर में या बुद्ध की सम्मला कल्चर के च्हेतर में आपनी सब्हताग Springs दबारा से बाहर निकाल रहे हैं और बढ़ रहे हैं तो इसके सिरिटी गौर्ड इसके सुक्षा के जो नियम है वो भी सासाथ हमें बताते रहना चाहिए और उसके जरूरी है कि पहले कैसे हम मारा पतन हुआ पहले कैसे हम खतम हुए उसकी जानकारी हमको दुर्स तरीके से होनी चाहिए साहित्य उठाओगे तो साहित्य में ये लिखा हुआ है कि जिसके पिर्चारक जिसके पिर्चारक यानि जो पिर्चार और पसार करते हैं वो अगर खतम हो जाते हैं तो वो चीज खतम हो जाती है यानि जिसका हम एप्टाइजमेंट करना बंद करने जिसका हम प्रोपो करना करना बंद कर दें, जिसकी हम किसी वह बात में जो उसका broadcasting है उसको बंद कर दें, या लोगों को बताना बंद कर दें, या उस बात को ना फैलाएं तो वो खत्म हो जाती है, ये एक नियम है, और ये ठीक बात भी है, पर ये एक कारण है, एक कारण से इतनी बड़ी सब्हता का विनास नहीं हो सकता, इतनी बड़ी सभ्वेता खतम नहीं हो सकती, कारण बहुत सारे रहे हैं, सबसे पहले ये देखना है कि आखिर जो ये सभ्वेता है, जो ये संखार है, जिसको संस्कती बोलते हैं, ये कल्चर है, इस कल्चर को क्यों खतम किया गया, क्यों ये सारे समण सं जितने भी स्रमण संथ हैं चाहे वो बुद्ध हैं चाहे वो कबीर हैं चाहे वो रविदास हैं चाहे जो भी है या आज के समय भी जो लोग जागरूख हैं कौन लोग हैं जो उनके पिचार पिचार को रोकते हैं या उनकी बातों को बदल के बताते हैं कौन है जो उनके आस्र कि क्यों करते हैं क्या कारण है इस पूरे भारत के अंदर जो समण सभ्यता या समण संखार समण कल्चर या जो समण संसकती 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 सब्द हमारा नहीं है पर बोला जाता है क्योंकि आपको समझ में तभी आएगा पर संखार को संसकती बोलते हैं दरसल संखार का जो असल इसलिए वो सब्द ठीक नहीं है, बदला हुआ सब्द है, तो संखार या कल्चर इस्तमाल करें तो उस संखार में है क्या और कौन लोग हैं जो उसको बदलते हैं और कैसे उसको बदलते हैं तो जायसी बात है कि पूरे सिस्टम के अंदर जहां व्यक्ति सुख और सुविदा चायता है, विकास चायता है तो किनी लोगों का सुख, विकास और सुरक्षा खतम हो रही होगी इस सब्भेता से, इस कल्चर से, इस संखार से, इन लोगों से तो उन्होंने इसको बदला, ये बात मिल्कुल इस पश्ट हो जाती है, क्योंकि जिसका नुकसान नहीं होगा, वो क्यों हिलेगा, जिसका नुकसान नहीं होगा, वो क्यों एक्ट करेगा तो किर्शी का नुकसान होता है हमारी सभ्वेता से, हमारी कल्चर से, पहले बाद, फिर इसको खतम कैसे किया जाता है. प्र क्योंकि जब नुकसान हो रहा है, तो जायसी बात है कि इसको लोग खतम करने की कोशिज करेंगे। तो कैसे खतम किया, खतम करने के बहुत साइट तरीके हैं, आप दो चीज़ें खतम करिए, सारी चीज़ें खतम हो जाती हैं, आप जो नागरिक्ता है, नागरिक्ता जिसको बाद में सभ्था बोलने लगे, नागरिक्ता सभ्था, हम नागरिक्ता इस्तमाल करते हैं, सभ्था भी करते हैं ताकि स्वंज में आये civilization और आप उसकी जो कल्चर है जो संखार है जिसको वो संसकती बोलते हैं उसको खतम कीजिए अगर ये दो चीज खतम हो जाती हैं तो सारे लोग खतम हो जाते हैं जो सभ्था या civilization है या जो हम इसको बोलते हैं नागरिकता ये वो चीज आती हैं जिसमें व्यक्ति रहता है काम करता है उसका शहर उसकी सडक उसका जंगल उसका मैदान उसका घर उसके जो भासा है बोल चाल है जो वो इस्तमाल करता है जो वो बनाता है ये वो सारी चीज़े हैं जो वाहियर रूप से बहारी इस्तेमाल करता है या उसमें रहता है वाता, वरारन सब कीजी हो सकती है नदीन अले सब जो महल बहले बनाता है वो सारे और जो उसके अंदर change होता है यानि कि जो जो मनुवस्य है मनुवस्य लगातार अपने आपको बदलता रहता है उसकी जो मन के अंदर जो चीजें आती हैं राग द्वेस वो बदलती रहती हैं उस बदलने के हिसाद से वो अपने वहवार को बदलता है उसको संखार बोलते हैं बहुत सारे संखार हो तो उनको संखारा बोलते हैं यह जो संखार सब्द है यह संख से बना हुआ है यह कहे कि संखार जब होता है तो बाद में संख कहते हैं संख वो ही है साधरन जो आप बजाते हो जो आप देखते हो सफिद रंगा पर यहां संख का मतलब यह है कि जो अपने आपको लगाता धीरे-धीरे बदलता रहता है और बना लेता है और बढ़ा करता रहता है क्योंकि संख के अंदर जी लेगा कि यह बढ़ कहां से राए पर वो धीर धीरे बढ़ जाता है उसी से संख्ला बना यानि संख्ला जो है सद्ध है संख लिका या संख्ला उसी को बाद में संख्ला बोलते हैं यानि लगातार लगातार कोई चीज होती रहती है तो उसको संख्ला सुरीज बोलते हैं और जो लगाता लगातार बढ़ती रहती है बदलती रहती है चीज उसी से संखार सब्द बनाए और उसी से संखारा ये संखारा सब्द पाली सहित्यकार पुराने सब्दों का सबसे मारक सबसे जबरजस्त और सबसे टेक्निकल वर्ड है जो लोग बुद्ध की विपस्ना करेंग बुद्ध के द्वारा डबलब विपस्ना करेंगे या पाली पढ़ेंगे और पाली में अपना मन पढ़ेंगे और अपना सरीर पढ़ेंगे ग्यान पढ़ेंगे उसमें ये संखारा आता है क्योंकि संखारा संखार जो होते हैं वो लगातार बनते रहते हैं जैसे अभी हमने कुछ खाने का मन किया तो संखार बन गया फिर कुछ पीने का मन किया तो संखार बन गया अलग टर्म है एक पर वो जो लगातार हम चेंज होते रहते हैं उसी से संखार से ही बाद में इसको कल्चर को संसकती नाम दिया गया संसकती नाम हमारा नहीं है पाली का नहीं है ये जुटा नाम है एक तो इसमें आधा रह है दूसरा ये बदला हुआ है ताकि जो संखार सब्द है वो खतम हो जाए तो संखार सब्द खतम हो गया और संसकती सब्द चल रहा है इसमें चल गया, आपने देखा होगा कि एक सब्द चलता है संसकरण, ये संसकरण किताबों में बहुत आता है, चोथा संसकरण, पांचमा संसकरण, छटा संसकरण, ये पाली के अंदर संखरण है सब्द, औरिजन सब्द है संखरण, यानि कि संखरण का मतलब है मरम्मत कर दी गई जो संखर सब्द बोलते हैं इसका मतलब है बदलना और जो संखरन है इसका मतलब इसका जो रेस्टोरेडेशन है इसका बदलाब है वो कर दिया गया है इसलिए जब हम कहते हैं दूसरा संखरन है संखरन है इसका मतलब पहले वाले को मरमत कर दिया गया है पहली वाले जो क करता है संखारोती इसी को बात में संसकारित बोला गया कि यह संसकारित है यानि कि इसकी मर्मत हो गई हमारा जो सब्द है जो सद्द है समन इसको संसकारित या संखारोत किया गया संखारोती इसकी हुई तो इसको सर्मन से समन कर दिया गया तो किसी को अगर खतम करना हो उसकी जो संखार है उसकी कल्चर है उसको खतम करना हो या उसके सभीता को खतम करना हो जो उसकी सदियों से उसका रहें सेन, खान पीन, बोल चाल, भासा लगाता चलती आ रही है उसका शहर, उसका गाउं, उसकी मढईया, उसकी कोठी, उसकी बंगला इन सब को अगर तहसनेस करना हो तो सबसे पहले उन सब्दों को ही खतम कर देना चाहिए जिन सब्दों से उनकी पहचान होती है मैं यहां बैठा हुआ हूँ अगर मेरे को खतम करना हो तो सबसे पहले मेरे नाम को खतम करना चाहिए जब मेरा नाम ही रहेगा तो एक आइडेंटिटी जो मेरी सोसाइटी के अंदर है वो खतम हो जाएगी कौन मुझे जानेगा कौन मुझे पचानेगा मेरा जो यह आवाज महरा चौरा यह जो भी कुछ है यह सब नाम से आता है जैसे ही मेरा नाम किसी के जहन में आता है दमाग में आता है वो मेरा चहरा महरा नाग चस्मा बाल कान बोलने का आवाज का frequency मेरा सरी लंबाई चोड़ाई या जो मैंने बोला जो बताया क्या moment है क्या नहीं वो सब मैं कहां रहता हूँ क्या खाता हूँ क्या प्यता हूँ वो उसको सारा का सारा identify हो जाता है सिर्फ एक नाम से ही यानि नाम खतम कर दोगे तो आप पहचान नहीं सकते के मैं कौन हूँ किसी को जब तक नाम नहीं बताओगे के हमारा समढ़ संग क्या है उसके दमाग में समढ़ संग नहीं आएगा तो समढ़ सब्द को ही खतम कर दोगे समर्संग कोई खतम कर दोगे तो पूरी सबर्ता खतम हो जाते है, नश्ट हो जाते है इसलिए ये काम उन्होंने किया और इस काम के लिए उन्होंने साम, दाम, दंड, भेद, छल, कपट यानि समझोता करके दाम दे कर खरीद कर दंड माने उसको डरा कर या उसको मार कर या पीट कर भेद माने उनमें आपस में उच नीच का छोटे बड़े का अंतर करके छल माने धोका यानि के कोई भी आदमी कहे कुछ और करे कुछ धोका और कपट माने कि सामने बलकुल आखों के सामने अपनी कही बात को मुक कप्टी एक दम ऐसा कप्टी के अभी आँखों के सामने तुरंट का तुरंट हाथ में उसके में दो सेव हैं उससे पूछो कितने सेव हैं तो कह दे के मेरे हाथ में एक भी सेव नहीं है ऐसा कप्टी जो आँखों के सानब लग moż इस्ति माल फिरी पूरी सब्धतार पूरी पूरी चुजर तरी संक्खारे उसको नस्ट करने में समझोता किया गया जहां मार नहीं सके वहां समझोता किया गया हम भी आपके हैं हम भी स्कल्चर को जानते हैं हम भी स्कल्चर में हैं हम भी आपके संतों को नमन करते हैं हम भी आपके संतों का फोटो लगाते हैं हमारे ही संत हैं सारे मनुस से बरावर हैं आपके संत ने ऐसा कहा है आपके संत ने बहुत बड़ी बात कही है आपके संत क को भी मानो हम आपके मानते हैं इससे कल्चर नश्ट हो जाती है क्योंकि आपने अपनी सही बात के साथ साथ में दूसरे की गरत बाद भी माली दो तरह की कल्चर मिक्स नहीं हो सकती एक जिसके अंदर गौड है और एक जिसके अंदर गौड नहीं है ये दो तरह की अलग अलग संतों को माल लो हमारे गौड को माल लो हमारी तरह रहने से ना सुरू करो हमारा जयजय कार करो हम इसके बदले में आपको पैसा देंगे तो पैसा देके दाम देके उसको अपने विचारों में बदला जाता है तो इसके अपने विचार खतम हो जाते हैं जिसके पास पैसा दिया जाता है वो फिर अपना विचार नहीं बोच सकता ये ठीक ऐस है जैसे आज के समय जो कोई व모क्ती किसी राजनितिक पार्टी का आदमी होता है और वो अपनी पार्टी बदले और उसको पैसा मिल जाए तो फिर वो पहली वाली जो राजनती पार्टी की विचार धारा है उसके वारे में नहीं बोच सकता क्योंकि उसने पैसा ले लिया अगर पैसा ले लिया तो नहीं बोच सकता बहुत सारी लोगों ने अपने मत बदले जब अंग्रेज आए तो लोगों ने मत बदलके इसाई होगे क्योंकि उनको पैसा मिल गया जब यहां मुस्लिम आए तो मत बदलके यहां मुस्लिम होगे क्योंकि उनको पैसा मिल गया यह सुबधाय मिली या पैसा मिला तेरा हम तुझे करने नहीं देंगे तो हा नि सकता बैठनी सकता उठनी सकता खा नी सकता पी नी सकता रह नि सकता तालाव को छोनी सकता जमीन परे चलनी सकता थूखेना भी ना लेताmented के जिंदा तो रहे कम से तो साम, दाम, दंड और उसके बाद आता है भेद, भेद के अंदर व्यक्ति के जो व्यक्ति होता है उसके मन को करट किया जाता है, उसको कहा जाता है देखो ये छोटा है, ये बड़ा है, ये काला है, ये गोरा है, ये पहला है, ये बाद का है, ये अच्छा है, ये खराब है इस तरह से उसके दिमाग में bhrhm पैदा किए जाते हैं उसमें अंतर डाला जाता है और लोगों में अंतर डाल के उनको तोड़ा जाता है। इससे व्यक्ति अपनी सब्भता, अपनी कलचर, अपनी नारिक्ता उस सब को छोड़ देता है और दूसरे के भ्रम में फच जाता है और भाई-भाई के दुस्मन हो जाते है उसके बाद आता है चल चल के अंदर जो व्यक्ति होता है वो उसको चलता है कोई भरुसा दिलाता है और भरुसा दिलाने के बाद उस भरुसे को तोड़ देता है अपना प्रॉमिस पूरा नहीं करता मैनुफेस्टों में कुछ और लिखेगा जैसे चुनाबों में होता है पर करता कुछ और है भाशनों में कुछ और बोलेगा पर करता कुछ और है प्रॉमिस कुछ और करेगा खतम हो जाती है और आखिर में आता है कपट यानि कि आँखों के आँखों के साम नहीं वो आपकी सब्भेता को बिल्कुल मानने से इंकार कर देंगे और अपनी स्रिष्ट पताएंगे, अपनी नारनागरिकता स्रिष्ट पताएंगे और आप कुछ भी कहते वो आपकी बात को नहीं मानेंगे. इन छ्वे के छ्वे जो यंत्र है इन को कैसे इस्तमाल किया गया? इन को कैसे चीज़ें पूरी करके, पूरी सबृतर, पूरी कल्चर को नन्ष्ट किया गया. इसके एक अधारा। एक जीज़ें बुलकुल इसपेश्ट इसपेश्ट आपको दिखाई देती चली जाएंगे भारत के अंदर जो लोग आए जैसे मुगल आए तो मुगलों ने जो भी बाहर से आता है वो सब तरह की हतियार अजमाता है चाहे वो मगल हों, चाहे वो अंग्रेज हों, चाहे वो पोर्शुगीज हों, चाहे वो पहले वाले जो तेरे प्रकार के लोग आए वो हैं, या अभी और भी जो लोग कोई आएगा वो हैं, वो सब यही काम करते हैं, क्योंकि उनको जिंदा रहना है और जिंदा रहने के समर्द बहुत सारे संत आते हैं उसमें बुद्ध भी आते हैं उसमें कबीर भी आते हैं उसमें रविदास भी आते हैं उसमें चोखा मिला भी आते हैं नाम देब भी आते हैं सतनामी भी गुरु घजदास भी आते हैं उसमें विर्सा मुंडा भी आते हैं बहुत सारे लोग है हैं उनको खटम करने के लिए ये सारी के सारी चीजें वो लगाता लगातार इस्तमाल करते रहते हैं और जब वो सारी चीजें लगातार इस्तमाल करते रहते हैं तो ये सब्वेता हैं और ये जो कल्चर हैं ये खटम हो जाती हैं इनका पता भी नहीं चलता और जब इनका पता नहीं चलता तो लोग इस सब्वेता और कल्चर वाले जो रिच लोग थे वो गरीब हो जाते हैं और उनको किस बात का भी अंदाजा नहीं होता कि वो कितने उनकी कल्चर उनकी नानारिकता उनकी सब्वेता कितनी महा यह से घपरान नहीं चाहिए पर यह होता तब ही है जब आप सारे के सारे इखटे हो जाओ अगर आप इखटे हो जाते हैं अगर हम इखटे हो जाते हैं तो बेसक हमको अपनी पुरानी सभेता याद हो या ना हो बेसक हमको अपनी पुराना संखार पुरानी नागरिक्ता पु उन चीजों को याद दिला देता है, अगर हम बुद्ध के धम की भाशा में कहें, तो जितने भी जीवों से हम बने हैं, जितने भी जीवों से बनके हम मनुष से बने हैं और आज मनुष से हैं, उन सब की मैमोरी, मैमोरी कार्ड या मैमोरी चिप हमारी बॉडी के अंदर ट्रा और लास्ट वाला जो जीब बनता है यानि जैसे मैं इस समय हूँ तो मेरे पुराने जितने भी बोडी जैसे जैसे डबलब हुई है उसके सारे के सारे अनुभव दर्ज रहते हैं वो मुझे पता रहते हैं इसलिए जो बच्चा पैदा होता है और जब बच्चा बड़ा होना शुरू होता है तो आप देखो कि बच्चे को कुछ बातें आटोमेटिक पता रहती है कि उसको मा का दूद पीना है और उसे दूद नहीं मिलेगा तो उसे रोना है ये उसे कौन से खाता है क्योंकि ये उसके जीन में चल के आता है पहले से आता है ये बच्चन ने बताया हुआ है इसलिए सारी मेमोРИ हमारी आटोमेटिक खुल जाती है पर वो खुलती जव है जब आप तीन बातों से मुख्थ हो जाओ तीन बातें कौन सी है तीन बाते हैं कि सबसे पहले आप इस बात से मुक्त हो जाओ कि आपको खाना एकटा करना है जिस व्यक्ति को पूरे दिन रात ये चिंता रहती है कि उसको शाम का रोटी कहां से मिलेगी और उसको सुबह की रोटी कहां से मिलेगी वो चिंतन नहीं कर सकता, वो सोच नहीं सकता, वो अपनी मुक्ती का रास्ता नहीं खोज सकता, उसका दिमाग आगे नहीं चलता इसलिए भूक सबसे पहला जो बेसिक इंस्टिक्ट है यानि जो पहली जरूरत है जो पहली प्राकर्टी जरूरत है मनुस्य की या जानवर की वो है खाना उसको खाना चाहिए खाना मिलने के बाद में सरीर को रिपेर करना होता है तो दूसरी चीज है उसको आराम चाहिए, उसके सरीर को रेश चाहिए, चाहिए भले सोय या ना सोय, पर सरीर उसका इस्थर रहे, जैसे बुद्ध कभी सोते नहीं थे, बुद्ध की आँख नहीं बंद होती थी, पर बुद्ध सिंग आसन में लेटते थे, क्योंकि उनको अपना रीप्रड़क्शन करे, यानि खाना मिल गया, उसका सरीर आराम कर गया, रिपर कर गया, तो अब उसकी चिंता रहती है, कि उसका जो अस्तित्व है, वो बना रहे, और अस्तित्व बरे रहने के लिए, उसके जैसे और जानवर या उसके जैसे और लोग आएं, और व ये है कि उसको मांसिक आजादी चाहिए बाकी सब को तो सारिक आजादी चाहिए जितने भी जानवर हैं जो भी है पर मनुस्य को सारिक के साथ साथ मांसिक आजादी भी चाहिए ये मांसिक आजादी वाला जो मैटर है ये सबसे ज्यादा important है क्योंकि जिसको जिसके मन को गुलाम बना देते हैं उसकी सारी चीज गुलामी में चली जाती है तो ये सारी सारी चीजे अगर आपकी हैं तो तो आप संग के वारे में सोच सकते हैं समर्धम के वारे में सोच सकते हैं संतों के वारे में सोच सकते हैं पर अगर आपकी सारी चीज़ें ये छिलनी जाएं फिर आप किसी काम के नहीं बन सकते यही हुआ जो धम हमारा गया जो हमारा समण संग हमारा गया यह जो हमारी समण सब्भेता या समण कल्चर या समण नागिता है वो हमारी गई उसका कारण यह था कि हमारी जो इस्थिती है वो धिद्रे धिद्रे करके यहां तक आ गई कि हमको मरे हुए जानवर के मास के उपर डिपेंड रहना पड़ा और यह एक दिन में नहीं हुआ है यह कई सो सालों में हुआ है और लगातार दूसरे क्या किया यह वindet के अंदर यीद के अंदर यो बात यह नहीं चलती जब यद होता है और लडाई होती है तो महां यह नहीं देखा जाता कि मनुस्षे मनुस्षे के साथ क्या कर रहा है जब मामला सुख का सुवधाओं का और बिना महत करें खाने पीने का है तो वहा आदमी कि अंदर जानवर वाले सारे गुणो निकल आतें बाहर, वो सब अनदर होते हैं, मोजूद. इसनिए बुद्धे ने बताया है, कि राग और द्वेस का पुतला होता है मनस्थ उसके अंदर सारे वहवार होते हैं. तो ये सारी चीजे चीजे चीनी गई ये सारी चीजे चीनने के लिए ये छे świadयार अपनाए गए साम, दाम, दंड, बेच, चल, कपट इनका उद्दे से ये था कि हमारा खाना खतम हो जाये तो हमारा सरीर खतम हो जायेगा अगर हमारा सरीर खتم हो जाएगा तो हमारे अंदर स्वस्ते मन नहीं होगा तो हम चिंतन मनन नहीं कर पाएंगे तो हम कुछ कर भी नहीं सकते बुद्ध का भी पहला यह e नइन था उन्होंने भी ये देखा कि अगर मैं मरी गया तो किसको बुद्धत प्राफ्द होगा, किसको धम मिलेगा, फिर तो सरीर खतम हो जाएगा, इसलिए पहले सरीर को बचाओ तो सरीर को बचाने का प्रियास पहले किया, और जिनके सरीर नहीं बसते हैं, वो कोई चिंतरमन नहीं कर सकते तो इसलिए अधिकतर हमारे लोगों की हलत ऐसी है कि उनको यह नहीं पता कि वो हैं क्या और क्या नहीं है। उनको यह नहीं पता कि वो मनुस्से हैं या जानवर हैं। क्योंकि उनको इस स्थिती में पहुँचा दिया गया है और वो बहुत धित्रे करके पहुचाया है। पर जिन लोगों को ये जानकारी हो गई है कि अब हम मरने वाले हैं, हमारे बच्चे मरने वाले हैं या हमारी स्थिती फिर वही आने वाली है, जो हमारी पहले थी हमारा खाना लगबग छीना जा चुका है हमारा जो खाने मिलने के संसादन थे वो काम से होते हैं हमारे पास काम होगा तो हमको पैसा मिलेगा और पैसा मिलेगा तो हमें खाना मिलेगा पर काम ही छीन लिया है तो काम नहीं मिलेगा तो पैसा कैसे मिलेगा जो काम हम करते थे वो सिर्फ एक काम हमारा था कि हमको फिलहाल में नौकरियां मिलती थी सरकारी नौकरियां वो ज़्यादा अच्छी थी प्राइवेट नौकरिया ठीक हैं पर उनमें ज्यादा नहीं मिलता है इसके अलावा हमारे पास में और कोई संसादन भी है नहीं वो नौकरिया हमको मिलती थी आरक्षन से आरक्षन नहीं हटाया क्योंकि चुनावी कारेक्रम हो सकता है चुनाव में फरक पड़ जाएगा बोटो का इसलिए आरक्षन तो रखा पर जो जहां नौकरी मिली थी जिन डिपार्टमेंटों में विभागों में वो सरकाई डिपार बड़ी बड़ी कीमत देनी पड़ती है हमारी माताओं भेनों को बहुत सारी दिक्कत हमारी वहां होती है हमारा बैपार छोटे सेर में नहीं चल सकता क्योंकि वहां जात के आधार चलता है और वो लोग जात के आधार पे बैपार को सुविकार नहीं करते नहीं वहां चल पात सके हैं या सरीर को ठीक कर सके हमारे पास में कोई ऐसा धम्मिक रास्ता नहीं है कि हम दुनिया के बाकी बुद्धिष्ट कंट्री हैं उन से मिलके उनसे मतद मांग सके हैं या उन देशों के अंदर हम नौकरी कर सके क्यों कि हम बिखरे हुए लोग हैं और राजनियतिक उसका हुआ रही यह सारे अधिकार हमारे चले गए और चले के अगे यह पूरा एक सिस्टम काम करता है यह सिस्टम काम करता है कि हमको खाना नहीं मिलना चाहिए अगर खाना मिलेगा तो हमारा दिमाग चलेगा खाना मिलेगा तो हम फिर मुक्ती के रास्तिक तरफ सोचेंग तो खाना नहीं मिलना चाहिए और ये पूरी दुनिया का नियम होता है इसलिए इसका अच्छा बुरा नहीं मानना है इसके लिए फाइट करना है आप किसी को दोस दो और ये कहो अरे इसने किया इसने किया इसने किया उसका काम है वो अपने लिए लड़ रहा है हमको अपने कमिया छुपाते रहें उसका कोई फाइदा नहीं होने वाला जो करता है वो करता है जो लोग बहु संक्यक होते हैं वो हर चीज के मालिक होते हैं जो संग में रहते हैं जिनकी संक्या जादा होती है उनकी इंड़स्ट्री भी होती है उनका देस भी होता है उनकी चीना होगा जवस्ती को तल्वार की ढाल पे या कैसे कुछ गटनाएं होंगी पर पैसा देके बाकाइदा खाइदा गया है हमारी जमीने जो ली गई हैं कुछों के फर्जी साइन अंग उठा करा के ले लिए के होंगे पर अधिकतर छोटी मोटे रकम देदा के भगा दिया गया है ऐसी रकम जो हमने मागीनी पर जवस्ती दे दी गई ताकि हम ये ना कह सकें कि हमारे साथ कोई जाती हुई है ये सिस्टम चलता है पूरी दुनिया में चलता है इसलिए यहां जो तरीके हैं और जो बताए जाते हैं बुद्ध को खतम करने के उनको कोई नहीं बताता कि बुद्ध की सब्वेता बुद्ध की कल्चर या समर्ड धम की या समर्ड संग की या समड़ों की जो सबहता है समड़ों की जो नारिकता है समड़ों की जो नगर थे वो नगर से सहर के कौनों तक कैसे आगे कोई नहीं बताता इस बात को और कोई बताता इसलिए नहीं है क्योंकि अगर बताएगा तो काम करना पड़ेगा खाली भाशन देना बड़ा आसान है इन्हीं समण संग के अंदर ये बातें बादें बताई जाती है पहले कहा जाता है कि भाई आप इखटे हो जाओ क्योंकि इन सारी बीमारियों का एक इलाज है बस और वो है इखटे रहना कोई व्यक्ती कितना भी विद्वान हो वो भähस कर सकता है कि जी इटे होंके कैईसे जीतेंगे तो हम उससे एकी बात पूशते है कि ये बताओ कि जो तुम काम करोगे क्या उससे लिए इटे होने के लिए नहीं कहते हो क्या तो वो चुप हो जाता है अरे तुम राजनितिक पार्टी की बात करोगे तुम करोगे के ताला चावी खुलेगा, राजनेतिक सारे अधिकार मिलेंगे, हम मना नहीं करतें इस बात से, सारे अधिकार तो नहीं मिलते, पर कुछ अधिकार मिल जाएंगे, तो राजनेतिक ताले चावी खोलने के लिए तो तुम्हें बहुत सारी चावी चाहिए, बहु कोई राजनितिक पार्टी ये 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 नहीं कहती कि हम बड़े मुर्ख लोग हैं हमने इतने सारे ताले बना दिये इतने सारे चावी बना दिये हर राजनितिक पार्टी का आदमी ये ही कहता है कि सारे तालों की चावी राजनिती है अरे ये क्यों नहीं कहते कि तुम इतने मुर्ख लोग हो कि तुमने इतने सारे ताले बना दिये हैं किस-किस की चावी खोले और किस-किस के ताले खोले ये तो बताओ और इससे होना क्या है अरे एक ताले की चावी और एक ताले ये तो खोलना था पर ये कभी नहीं कहते किस वह सब्सकी आखिए कर लिए गएक सारे राजदे की पार्टियों की ऐक पार्टी करते हैं कोई नहीं कहा जाते हैं और हम इतने मूर्ख Christians कि पूचते नहीं उन से कौन सा ताला खोलना है कौन सी चाबी खोलनी है पहले डिशायड तो कर लो कोन इसका मालिक है कोन नहीं है यह समस्या लगातार बड़ी रहती है। वैसे ही कल जो हमारा धमका काई कर्म हुआ हमको कोई मतद नहीं मिलने वाली जापान से। हमको कोई मदद नहीं मिलने वाली कोरिया से, हमको कोई मदद नहीं मिलने वाली जर्मन में इतने बुद्धिष्टे हैं उन से, हमको कोई मदद नहीं मिलने वाली अमरिका के अंदर इतने बुद्धिष्टे हैं, दुनिया में बड़े रिच बुद्धिष्टे हैं, इतनी रि कर लिया कोई दसमा कर रहा है कोई साथमा कर रहा है को आटमा कर नंबर बनाने काउंटिंग कर रहे और तुमने बुद्ध का काम कौन सा किया अगर यह लड़कों को रोजगार नहीं मिलें तुम सब इखटे होके पूरी दुनिया से अपना रेशंशिप नहीं बना पाए तो अम्बेटकर का सपना कहां पूरा हुआ डॉक्टर अम्बेटकर ने आपको बताया कि यह धम आपका है इस देश का धम है और पूरी दुनिया में गया हुआ है पूरी दुनिया के धम्मिक लोग अपना उधार चुकाने के लिए भारत किरब देखते हैं कि भारत के कुछ की करेंगे अलगली काम करेंगे बस इतना ही उनका तुष्टी करण है इतना ही सैटिसफेक्शन है कि हमने एक काईक्रम लगाया अब अगले साल फिल लगाएंगे इस वार हमारा दसमा अगले वार हमारा ग्यारमा फिर हमारा बारमा और बहुत बढ़िया काईक्रम हुआ इस का है और वह पूरी दुनिया का है पर पूरी दुनिया बों तो हम गए नहीं और जाए कैसे जब तक इखटे नहीं होंगे बहरवाले लोग किस से बात करें, किसे जाएं, वह बहरवाले लोगों के पास मीडिया जाता है, वो परिशान हो जाते हैं अरे हरा आदमी रगलक काम कर रहा है ना तो भिक्कु संग है और ना ही कोई उपासकों का संग है तो उपासक संग नहीं भिक्कु संग नहीं तो कैसे काम करें ये समस्यां लगाता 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 चलती रहती हैं ठीक ऐसे ही हमारा पूरी सब्वेतार प सारे टुकडे हैं तो कैसी बुद्ध पूर्णिमा है कैसे कहेगा कि अगर बहुजन रट रहा है तो फिर बहुजन है कहां ही तो सारे सारे अलपजन अलपजन हैं यह बात है कहने के लिए कोई त्यार नहीं है अब सारे लोग विरोजगार होने वाले हैं अब ही पांच साल के अंदर महांगरों के अंदर जो मोट साइकल स्कूटर ठीक करने वाले जो मिस्त्री हैं वो खत्म हो जाएंगे क्योंकि अब E-V आ गया है और उसके अंदर इंजन नहीं होता कारे अब आगई है महानगरों के अंदर जिसके अंदर इंजन नहीं होता तर फिक मोटर होती है और वो रिप्लेस्मेंट में जाती है या नहीं मोटा खराब होई और ठीक नहीं होती वे दूसरी लगेगी तो मिस्तری और मेकेनिक व काम खत्म हो जाएंगे तो ये जो लाखों करोडों जो मिस्तری और मेकेनिक हैं छोटे-छोटे इनका क्या होगा कोई इनके लिए योजना नहीं है अभी दुकाने सारी सारी बंदों हो रही है दुकान वाले दुकान जाने हमाए लोगों की ज़्यदा दुकान नहीं है पर हमारा भी काम लगबख खतम है जो सरकारी करमचारियों को थै क्योंकि मसीने आगी है, कम्पूटर आगे हैं और नौक्रियां लगबग सारी खतम है तो हमारे लड़के क्या करेंगे हमारे लोगों को रोजगार कौन देगा हमारे लोगों की तो एजूकेसन भी खतम कर दी है, हाइर एजूकेसन हमको मिलती नहीं जो टेक्निकल एजूकेसन है वो करोड़ रोपे में हो गई है, जो टेक्निकल है और जो एजूकेसन हमको मिल रही है उससे तो पहली बात तो नौक्री नहीं चप्रासी किया, दूसरी बात वो मिलेगी नहीं और कितने लोगों को मिलेगी और क्या करेंगे तो वो काम क्या करेंगे पहले तो कुमार का काम करते थे तो बरतन बनाते थे चम्रे का काम करते थे तो बैल्ट बनाते थे बैग बनाते थे जूता बनाते थे नाई अपना हेर कटिंग का काम करते थे कपड़ा बुनने वाले कपड़ा बुनते थे, सिलने वाले सिला करते थे, धोने वाले धोया करते थे, जो गोड़े पालने वाले गोड़े पालते थे, जो रध चलाने वाले रध चलाते थे, पहले ये सारे काम मनुस्य करते थे, अब ये सारे काम मशीने करती है, और मशीनों की जो जानकारी है बनाने की और इंडिस्टी की वो हमारे पास है नहीं हम तो मैनुफैक्चर है नहीं तो इतने सारे लोगों का जो यहां लाखों करोडों समण लोग हैं उनका क्या होगा अभी एक महामारी आई कोविट की उसमें 60-70 लाख साफ हो गए 60-70 लाख जो लोग थे संग होता अगर वो इखटे होते तो वो अपने डॉक्टरों से फोन करके पूछ लेते कौई से होस्पिटर में जाना है क्या दवाई लेनी है क्या करना है पर कोई संसादन नहीं कोई सिस्टम नहीं कोई एक दूसरे जुड़े हुए नहीं कोई जानते नहीं कोई पचानते अगर फिर कोई आपदा आ गई तो कैसे करोगे, 60-70 लाक फिर मर गए, फिर फिर मर जाएंगे, तो मरने के लिए काम करना है, तो फिर करना क्या है, पर अगर जिंदे रहने के लिए करना है, तो काम सब को करना पड़ेगा, जब तक संग में सारे लोग काम नहीं करेंगे, तब तक बात नहीं बनेगी क्योंकि मैंने सुरू में बताया था बाइदा संग फोर दा संग और संग सबका संग है सबके लिए है सबके द्वारा है तो इसका मनला काम सबको करना पड़ेगा यहां दस-बीस लोग काम नहीं करेंगे हर व्यक्तिक काम करना पड़ेगा तो जिंदा पर दो पुछने वाला है नी है जिंदा आपना उसको लट लेकर कहीं जाना नहीं है कोई trial집 नहीं करने हैं कोई कहीं धन्या प्रत्संद नहीं करना है कहीं करना है कोई सरकार भी नहीं बनानी है कोई ताला चाबी भी नहीं खोलनी है, कोई किसी मतमे किसी धर्म में भी नहीं जा जाना है, कहीं कुछ नहीं करना है, सिर्फ इखटे होना है, और इखटे होने का जो आज का संसादन आपके पास है, वो सिर्फ संग है, क्योंकि संग वो डेमोक्रिटिक सिस्टम है, जिसके अंदर आपकी सुनी जाएगी, आपकी बातें यहां रख सकते हो, आप जो काम करना चाहे वो काम कर सकते हो, आपकी अधिकार यहां सुरक्षित हैं, आपका विकास यहां सुरक्षित हैं, जैसे पहला था, इसलिए संग का जो प्लेटफार्म है या जो संग है, उस सबसे बड़ा होता है 39 लाख संग्ठण हैं हमारे पर 29 लाख संग्ठणों के होते हुए वैसे उसी संग के तरीकी की वैसे उसी संग के संखार की वैसे हम आज तक जीवित हैं उसी संग के उसी जो जितने भी हमारे समण महाप्रूस रहे हैं उनी की बातों से और सेम बात रही हैं आज तक हम जिंदा हैं और वही जो समण संथ हैं जो डॉक्टर बावा साब के नाम से यहां आए उन्होंने भी वही सिध्धान दिये और सारे सिध्धान तो वह देखे वही सम्विधान में उन्हें लिखे और वही सम्विधान पास हुआ और वही सम्विधान भारत में लागू हुआ उस सम्विधान से हमें सारे राइट मिल सकते हैं सारी चीजे मिल सकती हैं पर उसके लिए आपको संविधान की वो सर्त माननी पड़ेगी इसमें संविधान ये कहता है कि दिखाओ अपनी संख्या भारी और ले जाओ अपने अधिकार सारे तो आपको अपनी संख्या दिखानी पड़ेगी और संख्या संख्ठनों में नहीं है संख्ठन कोई सा भी अपनी संख्या नहीं बताता और वह संख्या है भी नहीं और वह संख्टन खुद एक दूसरे के दुस्मन है 39 लाग संख्टन है उनसे बात नहीं बनने वाली है अगर बात बनेगी तो खुद के इखटे होने से बनेगी और हम कभी इखटे हुए थे जब 2 अपरेल 18 को हमारा धिकार चला गया उस समय हम इखटे हुए उस समय ना कोई नेता आया ना कोई संख्टन आया ना कोई मंत्री आया ना संत्री आया ना सरकार आई ना ही कोई धम आया ना ही कोई धमिक आया ना ही कोई संत का अलग आदमी आया पर सारे आये सारे संतों के लोग आये सारे मठों के लोग आये सारे जितने भी आम आदमी सब आये अलग अलग भासा के लोग आये अलग अलग जाती के अलग वर्ग आये पर जाती छोड़ के आये वर्ग छोड़ के आये अपना धर्म छोड़के आए अपना मत छोड़के आए अपना एहम छोड़के आए अपना वहम छोड़के आए अपना एगो छोड़के आए और सड़क पे आगे इखटे तो हुए थे कौँसा कहीं पे उन्होंने गोलिया चलाई कौँसा बलकर लोगों ने उनके इखटे होन उने हमारे निहत्ते लोगों पर गोलियां चलाई, पर हमारा काम बन गया, फिर हमको एक रास्ता पुराना याद आ गया, कि अगर हम चार घंटे के लिए खट्टे हो सकते हैं, तो हमारा एक अधिकार बसता है, अगर हम परमनेंट इखट्टे हो जाएंगे, तो हमारा कोई अधिकार जाए गए नी फिर हमने आँख उटा के देखा कि बाकी लोग क्या कर रहे हैं तो हमने ये देखा कि बाकी लोग उन्हें संग बना रखे हैं सिक्खों ने अपना संग बना रखा है उनके अधिकार उनके घर पहुंच जाते हैं जो अपोनेंट लोग हैं जोनोंने सारी धिकार ले रखे हैं उनके सारे धिकार उनके घर पहुंच जाते हैं जो कृष्टन लोग हैं उनके अधिकार उनके घर पहुंच जाते हैं जाटों की कोई जाटों का कोई मत नहीं है पर उन्होंने अपने जाट नाम से समुधाय से संग ना रखा है वो खूब फाइट करते हैं अपने दिखार ले लेते हैं हर्याने के अंदर पंजाब के अंदर तो ये सारे चीचे हमें सौझ में आ गए हैं कि भाई सारे तालों की जो चाबी है वो सिर्फ एक है और वो है इकटे होने की और कोई ताला चाबी काम नहीं करता अगर हमने जीतना है और जिद्ध हमारी जीतने की है और हमको आगे बढ़ना है और हमको फिर दुवारा से अपनी सभ्था को और अपनी कल्चर को अपनी नागरिता को अपने संख को अपनी संस्कृति को दوبारा से बढ़ा कारना है और जीवित रखना है क्योंकि ये दुनिया की सबसे बड़ी जीवित सभ्वित्व है हमारी संभड सभ्वत्य है तो हमको सिरफ वही काम करना पड़ेगा जो बुद्ध ने कहा संगं सरनंग अच्छामी संघ की सरन में जाता ह या जो डॉक्टर मिटकन ने कहा और्गिनाइज यानि के संगटित रहो एक साथ रहो या जो संतों ने कहा के संगति करो साथ साथ रहो एक साथ रहो या जो गुरुनाग ने कहा के एक औंकार यानि के एक ही आकार में रहना है एक औंकार का मतलब है एक आकार में रहना है एक सा रहे कर या जो हमारे बुड़े मावाब जब मरते हैं तो एक ही बात कहके जाते हैं कि भाया करना कुछ भी पर रहना साथ साथ वही साथ साथ वही संग संग वही संग वो सब एक ही बात है चाह साथ है चाह संग है या संग है इससे बाहर नहीं जाना है इसके अंदर जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी आना है और जितनी जल्दी इसके अंदर आएंगे औरों को लेके आएंगे जीतने की गारंटी पूरी और अगर नहीं आते हैं संग में और अलग-लग रहते हैं तो मरने की गारंटी भी पूरी दोनों guarantee' यह हम मर इसलिए रहें क्योंकि अलग लग हैं हम बचे इसलिए हैं क्योंकि हम इखटे थे अब वह समय चला है कि हमको इखटे होके बचना है या अलग अलग रहके मरना है इस वार हम पूरी तरह से साफ हो जाएंगे अगर हम अलग लग रहें क्योंकि पहले जब हम उस समय हमारी जरूरत थी, क्योंकि सारा काम व्यक्ति करते थे, इसलिए चाहे मसाज का काम हो, चाहे खेती का हो, चाहे मजदूरी का हो, चाहे इंडस्टी का हो, चाहे फैक्ट्री का हो, चाहे पढ़ाने के लिए टीचर हो, चाहे प्रोफेजर हो, चाहे कहीं रिक्सा चलाने है चार चलाने वाला है चाहाँ चलाने वाला है चाहाँ चलाने वाला है चाहाँ चलाने वाला है हर समय हर जगे मनुस्य की आउशकता पड़ती थी पर अब समय बदल गया है अब मशीने आ गई है इस बार अगर हम इखटे नहीं हुए तो सारा काम मशीने करेंगी हमारी जरू तो नहीं पड़ती है उसको खतम कर दिया जाता है और खतम करने के जो तरीके हैं वो इंडायक्ट होते हैं उनकी दवा बंद कर दो हॉस्पिटल महंगा कर दो बीमारी से मर जाएंगे उनको काम मत दो भुकमरी से मर जाएंगे उनको इज़त मत दो उनकी बेचती करो अपमान स मर जाएंगे उनको भूका रखो और चोरी करेंगे जेल में जाएंगे मर जाएंगे या भूके मर जाएंगे ये इंडायक्ट तरीके होते हैं किलिंग के इस से करोडो लोग मारे जाते हैं करोडो और किसी को पर इल्जाम नहीं आता आप जाओ किसी हॉस्पिटल में जाके कहत कि मेरा बच्चा बीमार है भी आसका लाज को रहाँ वो तो कहा देगा आपस चाल लाक रुप जमा कराओ अब काम आपके पास है नहीं नौक्री आपके पास नहीं चाल लाक रुप कहां से लाओगे एक वार घर बेज़ दोगे दुबारा कैसे करोगे तो आपका मननाते है और घर बेज़ दोगे तो फिर सबका मननाते है इसलिए ये चीज़ें इंडिरेक्ट चलती है डारेक्ट नहीं चलती है पर इन सबका इलाज है और वही इलाज है जो पहले किया था बस इखटे हो जाओ, अगर इखटे हो जाओगे तो बच जाओगे, फिर हर्चीज आपकी हो जाएगे और इखटे नहीं होगे, तो इस वार नहीं बचोगे, इस वार मारे जाओगे, जड़ साफ हो जाओगे, नाम लेवा भी नहीं होगा, कोई सरमन का, सरमन संकती का, बुद के पास में कोई स्किल है ना जिनके पास में पढ़ाई है ना जिनके पास में सेह हते हैं ना जो कुछ जानते हैं और जिनको पहले से नीचे स्थान पे धखिला हुआ है सबसे पहले वही मारे जाएंगे आपको पता भी नहीं चलाएगा और आपकी बच्चों की और आपकी हत् इसलिए जिद्ध है जुड़ने की जिद्ध है बचने की जुड़ेंगे तो बचेंगे और नहीं जुड़ेंगे तो मारे जाएंगे मेरे इस वक्त अब मैं अगर किसी कोई परचानी होई हो किसी को कुछ खराब लगा हो तो मैं संग से माफी मंगता हूँ संग मुझे माफ करे